वेरी गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स आज डे हंड्रेड एंड है मेरी वेट लॉज रहने का और मैं आ चुका हूं अभी एक्सरसाइस कराके आज मेरा वेट एटीवन से एटीटो के बीच में आ चुका है क्या है मैं आपको वीडियो के एंड में बता हूंगा अभी कॉलेज निकलना है तो चलते हैं सीधा ब्रिक्फास्ट पे ब्रिक्फास्ट में मैंने लिया है मिल्कशेक और उसके साथ में एक लड़्डू जिसमें अप्रॉक्सिमेटली थाउजन केलरीज है और यहां पे मैंने 52 ग्राम्स अफ प्रोटीन कंजूम करा है दिन की मील में आज घूप सारी बढ़िया बढ़िया चीज आगई खाने को श्रीखंड बढ़िया मीठा एकदम बढ़िया वाला है और पेस्ट्रीज गार्लिक प्रेड का लोफ दही मावा और टेफिन जैसमें थी रोटी सबसी केलरीज में केल्कुलेट नहीं कर पाया पर आपमान के 14 राम से 1500 केलरीज मैंने आपे निपटाई है जिसमें लगबग कम से कम 50 ग्रम्स ऑफ प्रोटीन मैंने कंजूम करा है काम जादा था इसलिए अज शाम को मैं एक साइज नहीं कर पाया रात की मील में मैंने लिया है मक्की की रोटी दाल मूफली यहां पे मैंने ल सेप्स हो चुके हैं सेलिट थोड़ा सा रेगुलर बेसेस पर भी नहीं चल रहा है मेरा कोशिश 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 और कोशिश करूंगा कोशिश रहेगी उसको लगबग डेली बेसेस पर रखूं आज मेरा वेट 81.5 कीजी था एकदम 81 से 82 के बीच में मतलब एकदम डॉट बही है और कोशिश रहेगी अगले हफते मेरा वेट 81 के और ज्यादा पास हो मतलब 80-81 के बीच में हो थोड़ा सा मुश्किल है चांसे हैं जहां तक मेरे वो लगता है कि नेक्स्ट वीक इसे दिन तक मेरा वेट 81.1, 81.2 के आसपास हो सकता है या हो सकता है शायद 80-81 के 80-81.5 के जीज है था और और कम होता रहेगा ऐसी खाते पीते ठीक ठीक एक्सेस करते हुए होता रहेगा आज के लिए इतना ही कल मिलते हैं गुट नाइट